तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे डियोई की तरफ से प्रोवाइड किये गए मिसन मैथमेटिक्स क्लास 10 के लिए कोस्टन ओप दा डे की वर्कसीट को जो की 16.08.2023 डेट के लिए है इससे पहले की सभी वर्कसीट और असेस्मेंट का सोल्यूशन दोनों मेडियम में अपलोड है कोमेंट में लिंक मिल जाएगी ओपन करके देख सकते हो क्योंकि मॉश्ट इंपोर्टेंट कोस्टन है आपके मिट्रम और एन्वाल एक्जाम के लिए ठीक है तो कोस्टन को स्टार्ट करते हैं कोस्टन है तो सोल्यूशन देखो इसका तो इस प्रकार सबसे पहले एक डाइग्राम बना लो ए, बी, सी, डी ये क्या हो गया चतुरभूज ठीक है तो सबसे पहले हमें चार बार डिस्टेंस फॉर्मूला का इस्तेमाल करते हुए दूरी निकालना है एक बार A, B की उसके बाद में B, C की उसके बाद में C, D की उसके बाद में A, D की ठीक है तो ध्यान से देखो, पहले हम A, B का निकालते है A, B, A पॉइंट लिख लिए, A, 2, B पॉइंट लिख लिए, 5, 4 तो ये आपका X1, Y1, X2, Y2 हो गया A, B के लिए डिस्टेंस फॉर्मूला दूरी सूत्र लगा दो X2-X1, तो यहांपर 5-1 का होल स्क्वाइर Plus Y2-Y1, 4-2 का होल स्क्वाइर हो गया ठीक है, 5 में से एग जाएगा 4 का स्क्वाइर 4 में से तो जाएगा 2 का स्क्वाइर, 4 के स्क्वाइर 4 गुड़े 4, कितना आएगा, 16 इसी प्रकार दो का इस पर होगा दो गुणे दो बराबर कितना आएगा चार ठीक है यहां पर आगया जोड़ोगे तो रूट में 20 आजाएगा रूट में 20 का c b कितना है 5,4 c कितना 3,8 यहां पर मैंने अलग लिख दिया समझने के लिए ठीक है b c के लिए b c और यह x1 y1 x2 y2 दूरी सुत्र का उफ्योग फिर से किया गया यहां पर फॉर्मला अप्लाई करो x2 माइनस x1 का होल स्क्वार तो x2 3 माइनस x1 5 का होल स्क्वार यहां पर लिख स्क्वार इधर घटाने पर आएगा 4 का स्क्वार माइनस 2 का स्क्वार प्लस 4 आएगा 4 के स्क्वार 4 चॉप 16 आएगा जोड़ोगे तो रूट में 20 फिर से से हम 2 गड़े 5 दो जोड़े से बाहर आएगा रूट में 5 लिखेंगे तो b c भी आ गया ठीक है अब हम निकालेंग होगे c d c d c a 38 d a minus 1 छे तो फिर से यहाँ पर मैंने साफ साफ लिख दिया ठीक ना सी और डी यह हो गया x1 y1 x2 y2 दूरी सुत्र का इस्तेमाल करो फिर से यहाँ पर x2 minus x1 minus 1 minus 3 का होली स्क्वार प्लस y2 minus y1 6 minus 8 का होली स्क्वार आगे शोल्ट करोगे यह minus minus प्लस हो जाएगा minus 4 का स्क्वार यह minus 2 का स्क्वार घटाने पर आएगा यह 16 हो जाएगा minus 4 का स्क्वार करोगे तो आजाएगा minus 4 गुड़े minus 4 16 हो जाएगा minus minus प्लस हो जाएगा इसी परकार दो का भी 4 आएगा जोड़ोगे तो रूट में वीश आएगा और ये भी सेम वही बनेगा दो गुणे दो गुणे पांच दो जोड़े से बाहर रूट पांच सेम CT भी आ गया ठीक है आगे देखो इसके बाद में में निकालना है AD AD ठीक है AD के लिए फिर से सेम AD ये हमा रहा हो गया X1 Y1 X2 Y2 दूरी सूट लिखने के बाद में value पूट कर दो X2 minus X1 minus 1 minus 1 का all square plus Y2 minus Y1 6 minus 2 का all square सोट करोगे minus minus plus हो जाएगा minus 2 का square 6 में से दो जाएगा plus के बाद 4 का square ये plus का 4 निकलेगा ये 4.16 हो जाएगा root में भी सेम फिर से वही आएगा ठीक है तो याँआ पर क्या समझे आप याँआ पर देखो धायांसे condition वही हो गई सब सेम आ गया तो A B C D के बराबर निकल गया और ये A D जो है ये B C के बराबर आ गया है ठीक है यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर हम लिखेंगे अता इंगलिस में हैंस A B बराबर C D के आ रहा है B C बराबर A D के तो हिंदी मीडियम में लिखोगे अता A B C D एक समांत देते हुए ऐसे ही लिख लो यह answer हो जाएगा ठीक है यहां से आई हो 25 समझ में आया होगा क्योंकि मैंने secret अलग लग लिख के बार बार formula के साथ value put की है फिर भी कहीं पर कोई doubt है तो comment कर सकते हो यहां से आप ऐसे ही लिख लो ठीक है यह आपका answer हो जाएगा किसी के साथ यह work sheet complete है काहीं पर कोई doubt है comment कर सकते हो मिलते हैं अगली वीडियो में thank you for watching this video and take care